Friends, welcome back to our YouTube channel GK with me. तो आज की क्लास में हम पढ़ना स्टार्ट करेंगे फ्रेंच रिवॉल्यूशन के बारे में। ये हमारी फ्रेंच रिवॉल्यूशन की सेकंड क्लास है। इस क्लास में मैं कंप्लीट फ्रेंच रिवॉल्यूशन आपको करा दूंगी, जितना भी हमारा रिमेनिंग पोर्शन रह गया था। ये क्लास आपकी चंडीगढ़ prt, NTT और Tgt एग्जाम को ध्यान में रखकर बनाई जा रही है, क्योंकि आपके सिलेबस में स्पेशली मेंशन किया गया है फ्रेंच रिवॉल्यूशन और इसके साथ साथ रशियन रिवॉल्यूशन को। तो आपका इसको पढ़ना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये सारा का सारा मैटर जो है ये एनसीईआरटी की बुक में से कलेक्ट करके मैंने लिखा है, तो आपका कोई भी पॉइंट जो है वो इन वीडियोस में रहेगा नहीं। तो ये सारा आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, लास्ट तक देखना इस वीडियो को। इसके अलावा मान लीजिए आप किसी और भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो भी आप फ्रेंच रिवॉल्यूशन के बारे में पढ़ सकते हैं, ठीक है। और मैं आपको बता देती हूँ, इससे पहले वाली क्लास में मैंने आपको ये सारा का सारा पढ़ा दिया था कि मोंटेस्क्यू ने क्या कहा, रूसो के क्या थॉट्स थे इसको लेकर, इसके साथ साथ क्या बास्तील जो जेल थी उस पर कैसे अटैक किया गया, इसके साथ साथ जैसे ये जो इनका जो मतलब ये जो थे ये तीन पार्ट्स में डिवाइड थे। जैसे सबसे पहले जो क्लर्जी आते थे, उसके बाद मैंने आपको बताया था सेकंड नंबर पर नोबल पीपल थे, जैसे राजा था, राजा के रिश्तेदार थे। थर्ड नंबर पर जो कॉमन पीपल है वो सब आते थे। जो मिडिल क्लास वर्ड था वो भी कहाँ से हमने लिया है, फ्रेंच रिवॉल्यूशन से ही लिया है। तो ये सारा का सारा आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो सारा मैं पढ़ा चुकी थी। उसके बाद मैंने आपको बताया था कि जो हमारे अभी जो बास्तील जेल पर इन्होंने अटैक किया, उसके बाद सबने मिलकर क्या बनाई, नेशनल असेंबली बनाई थी, ठीक है। ये सारा मैं पढ़ा चुकी थी। तो नेशनल असेंबली जब बना ली तो उसके बाद जो इनका राजा था, जो लुई 16 था, वो क्या हो गया, वो कहीं ना कहीं इनके कंट्रोल में आ गया। तो अब इनको तो वैसे आदत बनी हुई थी, जैसे एक तरीके से, जैसे मान लीजिए किसी राजा का यहाँ पर शासन है, अगर उसके ऊपर किसी न किसी का शासन हो जाएगा तो कहीं ना कहीं परेशान होगा। तो ऐसा ही लुई 16 के साथ में हुआ। लुई 16 को भी ये बात कहीं पसंद नहीं आई। वैसे तो वो इनके साथ में ही मतलब काम कर रहा था, लेकिन गुप्त रूप से वो कहीं ना कहीं दूसरे देशों के साथ मिलकर इनके खिलाफ साजिश रचने की कोशिश कर रहा था, ठीक है। और वो क्या चाहता था कि ये जो इसके ऊपर जो भी मतलब जैसे गणतंत्र स्थापित हुआ है, संविधान स्थापित हुआ है, वो इनके ऊपर स्थापित ना हो। तो उसने जो पर्शिया है, पर्शिया के साथ में एक गुप्त तरीके से अपनी वार्ता जारी रखी। लेकिन इसकी खबर जो है, जो नेशनल असेंबली के लोग थे उनको पता लग गई। अब यहाँ पर नेशनल असेंबली के लोगों को पता लगने के बाद इन्होंने ही पर्शिया और इसके साथ साथ ऑस्ट्रिया पर अटैक कर दिया। और यहाँ पर अटैक करने के बाद में ये जो लुई 16 था इनको हरा दिया। इसके बाद लुई 16 को भी गद्दी से उखाड़ फेंका और इसको क्या किया गया, जो लुई 16 था इसको फांसी दे दी गई। इसके साथ साथ इसको फांसी देने के बाद जो इसकी पत्नी थी मैरी, उसके साथ में भी सेम ऐसा ही हुआ, ठीक है। यहाँ तक का एक बार मैं आपको रीड कराती हूँ, उसके बाद की स्टोरी मैं आपको आगे बताऊंगी। तो यहाँ तक हम पढ़ चुके थे। जैसे लुई 16 ने 15 मई 1798 को नए टैक्सेस के लिए क्या बुलाई थी, बैठक बुलाई थी। ये सारा कल की क्लास में आपको स्टोरी की फॉर्म में बता चुकी थी, लेकिन रिटर्न फॉर्म में हमारा रह गया था, तो इसको रिटर्न फॉर्म में भी हम एक बार रीड कर लेते हैं।
रिटर्न फॉर्म में पढ़ने के बाद क्या होता है, जितने भी फैक्ट्स होते हैं ना वो सारे के सारे हमारे माइंड में कहीं ना कहीं सेट होते जाते हैं। अब यहाँ पर मैं आपको एक बात और भी बता देती हूँ, आज ही ना एक नोटिस आया था जिसमें कहा गया है कि जो आपके चंडीगढ़ के एग्जाम्स है, मतलब जो आपके prt का एग्जाम है उसकी फॉर्म फिलिंग जो है वो एक्सटेंड कर दी गई है। लेकिन आप इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं समझिएगा कि आपका एग्जाम भी एक्सटेंड होगा, इनका कोई भरोसा नहीं है, ये बहुत जल्दी एग्जाम भी ले लेते हैं। तो आपको अपने एग्जाम की प्रिपरेशन जो 17 मार्च है उसके अकॉर्डिंग ही करनी है। आपको अपनी प्रिपरेशन को यहाँ पर लूज नहीं होने देना है और अपनी प्रिपरेशन बिल्कुल उसी तरीके से करते रहनी है जिस तरीके से मैंने आपको बताया था। तो यहाँ पर लुइस 16 ने क्या किया है, 5 मई 1798 को क्या किया, नए टैक्स के प्रस्ताव के लिए बैठक बुलाई। इसने क्या कहा कि अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर टैक्स बढ़ा देंगे। तो ये बैठक कब होती है, 5 मई को ये बैठक होती है। और बैठक किसकी थी, इस बैठक को क्या नाम दिया गया, स्टेट जनरल का नाम दिया गया। इनकी बैठक कहाँ पर हो रही है, प्रतिनिधियों की बैठक कहाँ हो रही थी, वर्साय भवन में हो रही थी। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। बैठक किसकी होती है, स्टेट जनरल की होती है। आपको मैंने बताया था 3 स्टेट में ये डिवाइड थे, फर्स्ट स्टेट, सेकंड स्टेट और थर्ड स्टेट। और इन तीनों की ही क्या हो रही थी, बैठक हो रही थी। और कहाँ पर हो रही थी, वर्साय भवन में। कब हो रही थी, 5 मई 1798 में। इसके बाद ये जो यहाँ पर स्टेट, कौन सी स्टेट से कितने कितने लोग आए थे, तो यहाँ पर स्टेट 1 से 300 लोग थे, स्टेट 2 से भी 300 पीपल थे और स्टेट थर्ड से 600 पीपल थे। ठीक है, तो यहाँ पर अगर हम इनकी बात करते हैं 1 और 2 की, तो इसमें कौन कौन शामिल थे, पादरी शामिल थे और इसके साथ साथ राजा शामिल था। लेकिन अगर हम स्टेट 3 की बात करते हैं तो स्टेट 3 में मैंने आपको बताया था इसको हम मिडल वर्ग के नाम से जानते थे। और ये थर्ड स्टेट जो था ये भी 3 पार्ट्स में डिवाइड था। इसमें एक जो सबसे ऊपर था वो उसमें पढ़े लिखे लोग थे, लॉयर थे, कोई ऑफिशियल्स थे, ठीक है, तो ये पढ़े लिखे लोग थे फर्स्ट वर्ग में। सेकंड में ऐसे पीजेंट थे जिनकी खुद की जमीन थी। थर्ड में जो काम करने वाले श्रमिक वगैरह है, इसके साथ साथ ऐसे किसान थे जो लैंडलेस थे। इसमें भी ये जो 600 लोगों को बुलाया गया था, ये केवल वही लोग थे जो बहुत ज़्यादा शिक्षित थे। इसके साथ साथ किसानों को, औरतों को और कारीगरों को सभा में क्या नहीं था, प्रवेश की अनुमति नहीं थी। मैं आपको बता देती हूँ, फ्रांस जो है, फ्रांस ने वोटिंग राइट जो है हमसे, जैसे हम आज़ाद हुए 1947 में, हमें उसी टाइम वोटिंग राइट मिल गया, यहाँ पर सबको वोटिंग राइट था। लेकिन फ्रांस में महिलाओं ने अपने वोटिंग राइट्स के लिए लड़ाई लड़ी थी और इन्हें 1946 के आसपास जाकर अपना वोटिंग राइट मिला था। देखो इन्होंने अपना कॉन्स्टिट्यूशन कब बना लिया, 1798 के आसपास इन्होंने अपना कॉन्स्टिट्यूशन लिखना स्टार्ट किया था और 1791 में इन्होंने अपना कॉन्स्टिट्यूशन तैयार कर लिया था। लेकिन तब से लेकर 1946 तक इन्होंने वोमेन्स को वोटिंग राइट नहीं दिया था। लेकिन हमारे देश में देखिए, हमारे देश में चाहे हमें आज़ादी बाद में मिली है, लेकिन हमने फिर भी जो हमारा संविधान था, संविधान बनते ही हमने महिलाओं को क्या दे दिया, वोटिंग राइट दे दिया। तो यहाँ पर किन्हें अनुमति नहीं थी, किसानों को, औरतों को, कारीगरों को सभा में प्रवेश की अनुमति नहीं थी। इसके साथ साथ ये सभी क्या नहीं कर सकते, वोटिंग राइट भी नहीं कर सकते थे।
स्टेट जनरल के अनुसार सभी को क्या था, वोटिंग राइट था। मतलब जो ये स्टेट जनरल के लोग थे, इसमें जो थर्ड स्टेट के लोग थे वो क्या कर सकते थे, वो वोट दे सकते थे। लेकिन इनके वोट की वैल्यू को कम किया गया और थर्ड स्टेट के द्वारा मांग की गई कि अब की बार पूरी सभा द्वारा क्या कराया जाए, मतदान कराया जाएगा। ठीक है, जिसमें प्रत्येक सदस्य को क्या होना चाहिए, वोटिंग राइट हो। ये डेमोक्रेटिक सिद्धांत था। ये बात भी किसके द्वारा कही गई थी, ये क्योंकि इसमें पढ़े लिखे लोग थे। थर्ड स्टेट में कैसे लोग गए थे, जो बहुत ज्यादा पढ़े लिखे लोग थे। अब ये पढ़े लिखे लोग थे तो इन्होंने जो फिलोसोफर्स थे उनके थॉट्स को पढ़ा था, जैसे रूसो को पढ़ा, मोंटेस्क्यू को पढ़ा। तो रूसो क्या कहता था, डेमोक्रेटिक सिद्धांत की बात करता था और उसने अपनी पुस्तक the social contract में इस बात को लिखा भी था कि जो सरकार है वो कैसी होनी चाहिए, डेमोक्रेटिक होनी चाहिए, यानी कि जनता की सुनने वाली होनी चाहिए, जनता के द्वारा बनाई गई होनी चाहिए। तो इनके विचारों का प्रभाव जो है, रूसो के विचारों का प्रभाव ये जो थर्ड स्टेट के लोग हैं उनके ऊपर पड़ा था। ठीक है, क्योंकि पढ़े लिखे लोग थे, पढ़े लिखे लोग जो है वो ऐसे थॉट्स को फॉलो करेंगे। तो यहाँ पर थर्ड स्टेट ने क्या कहा कि हम ज़्यादा टैक्स पे नहीं करेंगे, और थर्ड स्टेट का प्रस्ताव क्या कर दिया, मतलब लेकिन जो इस कमेटी में जितने भी मेंबर बैठे थे उन्होंने क्या कहा कि आपको टैक्स पे करना पड़ेगा, लेकिन थर्ड स्टेट ने उनके प्रस्ताव को ठुकरा दिया और ये विरोध जताते हुए यहाँ से बाहर चले गए। इसके बाद थर्ड स्टेट के लोग स्वयं को संपूर्ण फ्रांसीसी राष्ट्र का प्रवक्ता मानते थे, ये इंपॉर्टेंट है। इसके बाद 20 जून को वर्साई के, ये 5 मई को क्या हुई थी इनकी, मैंने आपको बताया था 5 मई को वहां पर बैठक हुई थी। उसके बाद 20 जून को ये कहाँ पर इकट्ठे हो जाते हैं, वर्साई के इंडोर टेनिस कोर्ट में जमा होते हैं। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, कब इकट्ठे होते हैं, 20 जून को, कहाँ पर, इंडोर टेनिस कोर्ट में। और स्वयं को क्या कहते थे, इन्होंने स्वयं को नेशनल असेंबली घोषित कर दिया था। ये मैं आपको बता चुकी थी, क्या घोषित किया, नेशनल असेंबली। ठीक है, वैसे तो मैं आपको नेशनल असेंबली के बारे में पूरा पढ़ा चुकी हूँ, बट अब हम इसको लिखा हुआ पढ़ रहे हैं। तो इन्होंने स्वयं को क्या बना दिया कि हम क्या है, नेशनल असेंबली है। तथा सम्राट, इससे क्या हुआ, जो सम्राट था, जो राजा था, लुई 16 था, उसकी शक्तियों को कम कर दिया गया और संविधान तैयार करने की क्या ली है इन्होंने, शपथ ली। इनका नेतृत्व कौन कर रहा था, ठीक है, अगर हम इनके नेतृत्व की बात करते हैं, जो ये नेशनल असेंबली बनाई गई थी, इनका नेतृत्व जो है मिराबियो और आबीसीए के द्वारा किया गया। मिराबियो जो है इसका जन्म कुलीन परिवार में हुआ था, लेकिन फिर भी ये किसके साथ खड़ा था, जो थर्ड स्टेट के लोग हैं उनके साथ खड़ा। ठीक है, तो ये आपका इंपॉर्टेंट हो जाता है। मिराबियो का जन्म कुलीन परिवार में होता है, लेकिन ये किसका साथ देता है, जो थर्ड स्टेट के लोग हैं उनका साथ देता है। ये किसके साथ में था, सामंती विशेषाधिकारों वाले समाज को खत्म करने पर सहमत। और ऐसे ही इनका एक लीडर था जिसका नाम था आबीसीए। आबीसीए क्या था, ये एक पादरी था जो इसने एक पुस्तक लिखी थी कि थर्ड स्टेट क्या है। उस वक्त सभी नेशनल असेंबली का प्रारूप तैयार करने में क्या हो गए, व्यस्त हो गए थे। ठीक है, ठीक है, तो यहाँ पर ये सभी क्या कर रहे थे, नेशनल असेंबली का प्रारूप तैयार करने में क्या हो गए, सभी व्यस्त हो गए। उधर जो पेरिस है, पेरिस के आसपास जो बहुत ज़्यादा कड़ाके की ठंड पड़ने लगी। इसके साथ साथ अब कड़ाके की ठंड पड़ेगी तो कहीं ना कहीं फसलों को नुकसान हुआ। फसलों को नुकसान होने से जो पाव रोटी थी, जो इनका खाने पीने का सामान था, वो बहुत ज़्यादा महंगा हो गया। और बेकरी पर क्या कर दिया, महिलाओं ने धावा बोल दिया। ठीक है, और देहाती इलाकों में भी मैंने आपको बताया था कहीं ना कहीं अफवाह फैलने लगी, और ये अफवाह फैल गई कि जो ये लोग हैं, कहीं ना कहीं ये ग्रामीण इलाकों में यह अफवाह फैल गई कि जो मतलब जो बाहरी शहरी लोग हैं वो क्या करेंगे, इनके जो फसलें उनको खराब कर देंगे। तो देहाती लोगों में भी क्या हो गया, गुस्सा फूट पड़ा। तो ये अपनी जो भी लाठी डंडे दराती जो भी इनके पास में था इसको लेकर शहरों की तरफ कूच कर गए, और जो सामान थे उनके घरों को लूटने लगे, वहाँ के जो खाने पीने का सामान था उन सब पर इन्होंने धावा कर दिया। तो फूड स्टोर क्या किया इन्होंने, लूट लिए। ठीक है, इसके बाद लुइस 16 ने क्या किया, नेशनल असेंबली को क्या दे दी, मान्यता दे दी। 4 अगस्त 1789 की रात को अरमबेली ने टैक्स, कर्तव्य और बंधनों वाली सामंती व्यवस्था का क्या कर दिया, उन्मूलन कर दिया। यानी कि यहाँ पर यह कहा गया है कि 4 अगस्त 1798 को असेंबली लिखा है मैंने, असेंबली ने क्या कहा कि जितने भी राजा फालतू के टैक्स लेता था, ठीक है, और हमें कहीं ना कहीं इन्होंने अपने बातों में बांध रखा था, उस सबको क्या कर देते हैं हम, खत्म कर देते हैं। इसके बाद आपको पता है, मैंने बताया था जैसे इनको धार्मिक टैक्स देना पड़ता था, नमक पर टैक्स देना पड़ता था, तंबाकू पर टैक्स देना पड़ता था। तो अगर हम धार्मिक टैक्स की बात करते हैं तो टीथे जो है, टीथे को धार्मिक टैक्स कहा गया था, और टाइल जो है वो क्या था इनका, डायरेक्ट या इनडायरेक्ट टैक्स था। धार्मिक कर की बात करते हैं तो धार्मिक कर यहाँ पर समाप्त कर दिए गए, और इसके साथ साथ जो चर्च के पास भूमि होती थी उसको भी इन्होंने क्या कर लिया, जब्त कर लिया। मैंने आपको बताया था चर्च भी क्या करता था, टैक्स लेता था, इसके साथ साथ किसी न किसी की भूमि पर ये कब्जा कर लेते थे। तो जो ये इनके पास में जो भूमि थी उसको भी क्या किया गया, इन्होंने वहां से जब्त कर लिया। इस प्रकार 20 अरब लिब्रे संपत्ति किसके हाथ में आ जाती है, सरकार के पास आ जाती है। मैंने आपको बताया था लिब्रे क्या थी, इनकी करेंसी थी। तो फ्रांस की करेंसी क्या थी उस समय में, लिब्रे थी। ठीक है, I hope आपको समझ में आ रहा होगा। 1789 में क्या करते हैं, संघर्ष करते हैं, और 2 साल बाद 1791 में इनका कॉन्स्टिट्यूशन पूरी की पूरी तरीके से बनकर तैयार हो जाता है, जिसके बारे में हम आगे पढ़ेंगे। यही लिखा है, फ्रांस संवैधानिक क्या बन गया, राजतंत्र बन गया। इसका मतलब यहाँ पर ये नहीं है कि अभी यहाँ पर गणतंत्र आ जाएगा, क्योंकि अगर गणतंत्र आएगा तो इसका मतलब ये होगा कि राजा की यहाँ पर कोई पावर नहीं रहेगी, राजा का बेटा अब राजा नहीं बनेगा। लेकिन यहाँ पर क्या था, संविधान बन गया था, लेकिन फिर भी क्या होगा, राजा का पद होगा। नेशनल असेंबली ने 1791 में संविधान का क्या तैयार किया, प्रारूप तैयार किया। ठीक है, 1791 में इन्होंने क्या कर लिया, इसका संविधान का कॉन्स्टिट्यूशन का एक जो प्रारूप है वो तैयार कर लिया था। इसका उद्देश्य क्या था, अब इस जो ये कॉन्स्टिट्यूशन बना रहे थे इनका पीछे इनका क्या मोटिव था।
तो इनका मोटिव था कि ये क्या करेंगे, सरकार की शक्तियों को इससे सीमित कर देंगे, जो सम्राट है वो अपनी बहुत ज्यादा ना चला सके, लोगों के ऊपर अपनी बातों को थोप ना सके, इसलिए कहीं ना कहीं रूल्स रेगुलेशंस कॉन्स्टिट्यूशन बनाया गया। इसमें क्या कहा गया, शक्तियों का क्या होगा, बंटवारा होगा। और शक्तियों का बंटवारा तीन तरीके से किया गया, विधायिका, कार्यपालिका और इसके साथ साथ न्यायपालिका। ठीक है, फ्रांस में संवैधानिक राजतंत्र की अब इसके थ्रू क्या पड़ जाती है, नींव पड़ जाती है। अब हम पढ़ने वाले हैं कि इसमें कौन कौन वोट दे सकेंगे, कितने सदस्य होंगे, उन सब के बारे में बताऊंगी। ठीक है, और ये जो तीन स्तर का जो आप देख रहे हैं फ्रांस में, विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका, ये जो थॉट है वो किसका था, मोंटेस्क्यू का था। इस थॉट को पूरा का पूरा वर्ल्ड फॉलो करता है। जैसे हमारे इंडिया में भी विधायिका, कार्यपालिका, न्यायपालिका है, तो ये यहीं से आया है, मोंटेस्क्यू के थॉट से आया है। फ्रांस में राजनीतिक संवैधानिक राजतंत्र की क्या रख ली गई, नींव रख ली गई। अगर हम बात करते हैं विधायिका की, तो विधायिका जो है नेशनल असेंबली में कितने होंगे, यहाँ पर 745 सदस्य होंगे और इन्हीं में से मंत्री वगैरह बनाए जाएंगे। अब इन 745 सदस्य को कौन सिलेक्ट करेगा, तो ये 50,000 पुरुष जो है निर्वाचक वोट वाले होंगे और ये किसे बनाएंगे, 745 सदस्यों को बनाएंगे। अब यहाँ पर जो ये 50,000 सदस्य देख रहे हैं, इनको पहले वोट दिया जाएगा एक्टिव पार्टिसिपेंट्स के द्वारा। ठीक है, बाद में ये 50,000 पुरुष किसे सिलेक्ट करेंगे, 745 सदस्यों को सिलेक्ट करेंगे। अब यहाँ पर जो वोटिंग थी वो भी दो तरीके से की गई थी, एक इसमें सक्रिय नागरिक थे और एक इसके साथ साथ इसमें निष्क्रिय नागरिक थे। अगर हम सक्रिय की बात करते हैं तो सक्रिय नागरिकों में मताधिकार प्राप्त लोग जो है वो 2.8 करोड़ की जनसंख्या में से कितने थे, 40 लाख लोग थे। ठीक है, जो क्या कर सकते थे, वोट दे सकते थे। तो 40 लाख लोग किसे निर्वाचित करेंगे, 50,000 पुरुषों को। 50,000 पुरुषों में से 745 जो है वो मेंबर्स चूज किए जाएंगे। इसके बाद निष्क्रिय नागरिक जो है वो क्या होंगे, मताधिकार प्राप्त नहीं है। तो इनको दो भागों में बांटा गया था। आपसे ऐसा पूछा जा सकता है कि बताइए सक्रिय नागरिक कौन कौन थे या फिर निष्क्रिय नागरिक कौन थे, या फिर आप इनसे आपसे भी पूछा जा सकता है वोटिंग राइट्स किस किस को मिला हुआ था। तो इसके साथ 30 लाख पुरुष जो है इसमें शामिल थे, महिलाएं शामिल थी, बच्चे शामिल थे। 25 वर्ष से कम आयु के जो व्यक्ति थे उनको वोटिंग राइट नहीं था। तो आपसे पूछा जा सकता है इनकी वोटिंग राइट की एज लिमिट कितनी थी, 25 साल थी। 25 साल से अगर कोई कम आयु का व्यक्ति है तो वो क्या नहीं दे सकता था, वोट नहीं दे सकता था। इसके साथ महिलाओं को कोई अधिकार नहीं था। ऐसे किसान इसमें शामिल नहीं थे जिनकी खुद की भूमि नहीं है। ठीक है, तो ये क्या था आपका, इंपॉर्टेंट है। इसके बाद यहाँ पर 1791 में कानूनी अधिकार जो है नेशनल असेंबली बनाती थी, अप्रत्यक्ष रूप से इसे बनाया जाता था। इसके साथ साथ सबसे पहले नागरिक एक निर्वाचक समूह का क्या करते थे, चुनाव करते थे। तो यही मैंने आपको बताया है। पुनः असेंबली के सदस्यों को चुनते थे, सभी नागरिकों को वोटिंग राइट नहीं था, मतलब सभी के सभी क्या नहीं कर सकते थे, डायरेक्ट वोट नहीं कर सकते थे। जो 745 सदस्यों को चूज मतलब वोट किया जाता था, उस इनको वोट कौन करेंगे, 50,000 निर्वाचित सदस्य वोट करेंगे।
25 साल के जो पुरुष थे जो कम से कम 3 दिन की मजदूरी के बराबर का टैक्स देते थे, केवल उन्हें ही वोट करने का अधिकार था। तो यहाँ पर ये क्वेश्चन आ जाता है, जो सबसे ज़्यादा हाई टैक्स पेयर होंगे वही क्या कर सकते थे, वोट दे सकते थे। तो ये आपका इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर क्या था, जो जितना ज़्यादा टैक्स देगा वो उतने ज़्यादा वो वोट दे सकता है, ठीक है, उतने ज़्यादा तो नहीं बट वोटिंग राइट मिल जाएगा उसको। इसके बाद अगर हम संविधान की बात करते हैं, ठीक है, तो जो संविधान है उसे क्या कहा गया, पुरुष और नागरिक घोषणा पत्र। अब यहाँ पर देखो, यहाँ पर इनके नागरिकों की बात नहीं हो रही है, इसमें किसकी बात की गई है, पुरुषों की, और इसको क्या कहा गया, नागरिक घोषणा पत्र कहा गया। तो इनके संविधान की शुरुआत जो है वो किससे होती है, पुरुष और नागरिक घोषणा पत्र से होती है। इसमें किसकी बात कही गई, जीवन के अधिकार की बात कही गई और नैसर्गिक और अरण्य अधिकार की बात कही गई। इनका कहना था कि ये जो जीवन लाइफ जीने के अधिकार है, ठीक है, ये इनसे क्या नहीं किए जाएंगे, छीने नहीं जाएंगे, इन राइट्स को कोई नहीं छीन सकता। लेकिन यहाँ पर ओनली किसके राइट्स की बात करते हैं, ये पुरुषों के राइट्स की बात करते हैं। यहाँ पर इन्होंने पूरे देश के राइट्स की बात नहीं की है। तो इनका संविधान में सबसे बड़ी खामी तो यही थी, इन अधिकारों को छीना नहीं जा सकता, ये सब कहा गया। अब आप कहेंगे कि मैं ऐसा क्यों बोल रही हूँ, क्योंकि देखिए अगर मान लीजिए किसी ने किसी के राइट को कम आंकेंगे या उन्हें राइट नहीं देंगे तो आगे चलकर वो क्या करेंगे, क्रांति करेंगे। तो ऐसा ही आगे देखने को मिला, आगे महिलाओं ने भी क्रांति की। तो वो एनसीईआरटी में स्पेशली मेंशन किया गया है कि महिलाओं ने अपने वोटिंग राइट्स के लिए किस तरीके से आगे बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया, तब जाकर कहीं उन्हें वोटिंग राइट मिला था। तो अगर मान लीजिए अगर ये पहले ही इसमें सब कुछ मेंशन कर देते तो इन्हें बाद में आगे प्रॉब्लम्स नहीं आती। इसके बाद अगर हम इनके राजनीतिक प्रतीकों की बात कर लेते हैं तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, और ये एक बार हमारे हरियाणा में एग्जाम हुए थे तो इसमें से बहुत सारे क्वेश्चन आए हुए थे, ठीक है। तो ये फ्रेंच रिवॉल्यूशन के जो राजनीतिक प्रतीक है इनको बहुत अच्छे से याद रखना है आपको। यहाँ पर मैं बता देती हूँ, जैसे ये जंजीर है, टूटी हुई जंजीर है, ज्यादा ड्राइंग पर मत जाना, मैंने बस आपको समझाने के लिए बनाई थी, इतनी ज्यादा अच्छी ड्राइंग नहीं है मेरी, बस मैंने समझाने के लिए जैसे पिक्चर्स में बना सकती थी वैसे बना दी, ताकि आप इसको रिलेट कर पाए और आपके माइंड में ये एक तरीके से याद हो जाए आपको, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम बात करते हैं तो ये क्या थी, टूटी जंजीर थी। तो ये टूटी जंजीर जो है ये किसका प्रतीक मानी जाती है, फ्रीडम का, यानी कि ये किसका प्रतीक थी, टूटी जंजीर आजादी का प्रतीक थी। तो जंजीर होगी तो इसका मतलब हम क्या सोचेंगे, हम बंधे हुए हैं, लेकिन यहाँ पर जंजीर कैसी है, तोड़ दी गई है। तो टूटी जंजीर किसका प्रतीक है, आजादी का। तो यहाँ पर ये जंजीर जो है आपको देखने को मिले, मान लीजिए आपसे पूछा जाए एग्जाम में, तो टूटी जंजीर किसका प्रतीक है, फ्रीडम का प्रतीक है। इसके बाद यहाँ पर जो छड़ियां होती हैं, लाठियां लगा सकते हैं, जो छड़ी होती है छोटी लाठी, उनका गट्ठर बना हुआ था। तो ये गट्ठर क्या था, इकट्ठा था। तो जब ये आपको पता, हम वो लकड़ी वाली कहानी भी सुनते थे कि गट्ठे में लकड़ियां थी, एक बूढ़ा आदमी था, उसके 4 बेटे थे, वो उस तरीके की सुनते हैं ना, तो वो एकता का प्रतीक बताती है। तो यहाँ पर भी छड़ों का जो गट्ठर है वो क्या बता रहा है, यूनिटी को दिखा रहा है, यानी कि एकता का प्रतीक है, ठीक है।
इसके बाद अगर हम नेक्स्ट बात करते हैं, ऐसे रेक्टेंगल बना हुआ है और रेक्टेंगल के अंदर क्या दिखाई गई है, ये आंख, चमकती हुई आंख दिखाई गई है, ठीक है। तो ये क्या कर रही है, रोशनी बिखेर रही है। अब यहाँ पर आप यहाँ से अंदाजा लगाएंगे कि जो ये रोशनी बिखेर रही है तो इसका मतलब यहाँ पर क्या था, पहले इन लोगों के पास अज्ञानता थी, अज्ञानता रूपी अंधेरे को क्या मिटा देगी, ये मिटा देगी। और सूर्य की किरण है ये, ठीक है ना, ये त्रिभुज के अंदर क्या बनाई गई है, सूर्य की किरण है, तो जो क्या करेगी, अज्ञानता रूपी अंधकार को मिटा देगी। इसके बाद एक राजदंड था इस तरीके का, ठीक है। वो राजदंड क्या था, शाही सत्ता का प्रतीक था। जैसे आज हमारे लोकसभा में जो हमारा जो संसद है, संसद में हमारे संगोल स्थापित की गई है, ठीक है, तो वैसे ही यहाँ पर इनका क्या था, एक राजदंड था जो क्या बताता है कि यहाँ पर क्या थी, शाही सत्ता थी। तो शाही सत्ता का प्रतीक क्या है, राजदंड है। इसके बाद ये इस तरीके का कुछ बनाया गया था, ये मुझे बहुत ज्यादा कुछ समझ तो नहीं आया बट फिर भी मैंने बना दिया। ये क्या था, एक सांप सा था जो अपनी ही पूंछ को अपने मुंह में लिए हुए था, जो इनकी जो सत्ता है उसका प्रतीक था ये, ठीक है। तो ये आपको देख लेना एक बार। इसके बाद ये इंपॉर्टेंट है, लाल जो फ्राइजियन टोपी है, फ्रेंचिजियन टोपी है, वो क्या दिखाती है, ये रेड कलर की ये फ्रेंच टोपी पहनते थे। इसका मतलब था कि दासों द्वारा स्वतंत्र होने के बाद पहने जाने वाली टोपी, जो इनकी फ्रीडम को दिखा रही है, ठीक है। इसके बाद इनके तीन कलर्स थे जो इंपॉर्टेंट है। जैसे हमारे नेशनल फ्लैग में 3 कलर्स है, वैसे इनके ये 3 कलर्स है। ये क्या दिखाते हैं, इनका नेशनल कलर है ये, ठीक है। नीला कलर है, सफेद रंग है और लाल रंग है। ये तीनों याद रखने हैं, क्या क्या है इसमें, ब्लू कलर, व्हाइट कलर और रेड कलर। तो ये क्या इनके नेशनल कलर्स हैं। इसके बाद एक डैनो वाली स्त्री थी, परी टाइप में थी, उसके पंख लगे हुए थे, जिसको ये क्या मानते थे, कानून का मानवीय रूप मानते थे, ठीक है। तो ये याद रख लेना है। हमारे जैसे वो आंखों पर पट्टी बांध कर दिखाया जाता है ना, तो ऐसे ही इनका क्या था, कानून का मानवीय रूप क्या है, डैनो वाली स्त्री है। इसके बाद एक विधिपट था, विधिपट यानी कि कानून, इसमें क्या लिखा गया था कि जो कानून है वो क्या होगा, सबके लिए समान होगा, इक्वल क्या होगा, लो होगा। जैसे हमारे मौलिक राइट्स है, फंडामेंटल राइट्स है, उसमें भी कहा गया है कि हमारे यहाँ पर क्या होगा, सबको इक्वल राइट्स होंगे, तो ऐसा ही यहाँ पर भी कहा गया, ठीक है। I hope आपको ये राजनीतिक सिंबल्स जो मैंने समझाए हैं वो आपको समझ में आ गए होंगे। एक बार हम रिपीट कर लेते हैं ताकि हम इसको अच्छे से रिलेट कर पाए। सबसे पहले मैंने आपको बताया टूटी हुई जंजीर, तो टूटी हुई जंजीर किसका प्रतीक है, आजादी का प्रतीक है। छड़ों के गट्ठर की बात करते हैं तो ये क्या दिखाता है, यूनिटी दिखाता है। इसके बाद त्रिभुज के अंदर अगर हम, ठीक है, तो ये त्रिभुज के अंदर जो आंख है ये क्या दिखा रही है, अंधकार रूपी अंधेरे को, अज्ञान रूपी अंधेरे को मिटा रही है। राजदंड क्या है, शाही सत्ता का प्रतीक था। इसके बाद ये सांप वाला दिखाया मैंने आपको, ठीक है। इसके बाद ये जो लाल फ्रेंच टोपी है ये क्या दिखाती है, इनकी फ्रीडम को दिखाती है, दासों से मुक्त होने को बताती है। इनके 3 नेशनल कलर्स थे, नीला, सफेद और लाल। डैनो वाली स्त्री कानून का रूप था। विधिपट में कहा गया था कि जो विधि है वो सबके लिए समान है, ठीक है। तो इनके क्या है, सिंबल्स है जो आपको याद रखने हैं, इनमें कंफ्यूज नहीं होना।
अब क्या था, फ्रांस में यहाँ पर क्या होगा, राजतंत्र उन्मूलन हो जाएगा, मतलब अब यहाँ पर जो लुई 16 है इसका बिल्कुल पत्ता साफ हो जाएगा, इसको यहाँ पर फांसी पर चढ़ा दिया जाएगा और यहाँ पर गणतंत्र की स्थापना होगी। लुई 16 ने क्या किया, संविधान पर क्या कर दिए, हस्ताक्षर कर दिए, पर परसा के राजा से उसकी गुप्त वार्ता चल रही थी। ये मैंने आपको बताया था, परसा की क्या चलेगी यहाँ पर, गुप्त वार्ता चलेगी, किसके साथ में, फ्रांस। फ्रांस और परसा की क्या चल रही है, गुप्त वार्ता। अब यहाँ पर इनका ये जो इनका लुई 16 है ये कुछ करता तब तक इसे पता चल चुकी थी ये बातें, नेशनल असेंबली को पता लग चुकी थी। 1789 में वार्ता चल रही थी, 1792 में नेशनल असेंबली ने पर्सा और ऑस्ट्रिया के विरुद्ध क्या कर दी, युद्ध की घोषणा कर दी और इन्होंने बहुत सारे गाने गाए। इनका नेशनल एंथम भी कहा जाता है जिसका नाम क्या है, मर्सीले। ठीक है, देशभक्ति के तराने गाए गए जिसमें कवि रोजेट दी लाइल के द्वारा लिखा गया था मर्सीले। मर्सीले क्या था, यहाँ का नेशनल एंथम था फ्रांस का। युद्ध में जो अब ये सभी जो पुरुष थे वो कहाँ चले गए, कहीं ना कहीं युद्ध में चले गए। ठीक है, युद्ध में गए तो सारी की सारी जो जिम्मेवारी थी वो किसके ऊपर आ गई, महिलाओं के ऊपर आ गई। अब ये क्या करेंगे, महिलाओं के ऊपर यहाँ पर क्या आ जाएगी, जिम्मेवारी आ जाएगी, तो ये भी क्या करेंगे, इसमें बढ़ चढ़कर हिस्सा लेंगी। इसके साथ साथ 1791 में भी क्या करेंगे, अपने अलग अलग ग्रुप्स बनाएंगे, जिसमें से इनका सबसे फेमस ग्रुप्स जो होगा उसका नाम होगा जैकोबिन क्लब। ठीक है, तो ये आप हम जो इंडियन हिस्ट्री पढ़ते हैं उसमें भी जैकोबिन क्लब के बारे में पढ़ते हैं, क्योंकि हमारे जो यहाँ पर जो टीपू सुल्तान था, हैदर अली था, वो क्या था, जैकोबिन क्लब का सदस्य था। ठीक है, पेरिस के भूतपूर्व कॉन्वेंट ऑफ सेंट जोकेब के नाम पर इसका नाम रखा गया। इसमें क्या थी, महिलाएं भी शामिल थी। अभी मैंने आपको बताया था पहले महिलाओं को किसी भी चीज में पार्टिसिपेट करने का अधिकार नहीं था, लेकिन जो ये जैकोबिन क्लब बनता है इसमें कौन कौन शामिल थे, निचले वर्ग के लोग शामिल थे। अभी तक आप देखते आ रहे थे सभी के सभी जो पढ़े लिखे लोग थे वही शामिल होते जा रहे थे, लेकिन जैकोबिन क्लब में क्या होता है, महिलाएं शामिल होती है, लैंडलेस फार्मर शामिल होते हैं, पीजेंट शामिल होते हैं, श्रमिक शामिल होते हैं। तो ये बहुत ज्यादा मतलब बहुत सिंपल लोगों का ग्रुप था और इन्होंने क्या कहा कि हम कोई ऐशो आराम की फैशनेबल जिंदगी नहीं जिएंगे, हम बहुत सिंपल से कपड़े पहनेंगे। ठीक है, और इसके साथ साथ ये कुलीनों को स्वयं से क्या बताते थे, अलग बताते थे, फैशन को छोड़कर बिल्कुल साधारण कपड़े पहनते थे। जेकोबिन्स को सौ कुलात के नाम से भी जाना जाता था, यानी कि बिना घुटने वाले। ठीक है, तो ये क्या कहे जाते थे, सौ कुलात कहे जाते थे। सौ कुलात पुरुष जो है वो क्या पहनते थे, लाल टोपी पहनते थे। ठीक है, तो जो रेड टोपी मैंने आपको बताई थी वही क्या पहनते थे, ये जैकोबिन क्लब के मेंबर पहनते थे। 1792 की गर्मियों में जैकोबिन ने क्या क्या, खाद्य पदार्थों की महंगाई और अभाव से नाराज होकर क्या कर दिया, विद्रोह कर दिया। ठीक है, यहाँ पर महंगाई बढ़ रही थी, खाद्य पदार्थों की कमी आ गई, महंगाई बढ़ने लगी, तो इन्होंने क्या किया, विद्रोह कर दिया। 10 अगस्त की सुबह ट्यूलेरिये के महल पर धावा बोलकर राजा को और उनके रक्षकों को क्या कर दिया इन्होंने, जो जैकोबिन्स क्लब के सदस्य हैं इन्होंने इन सबको मार दिया।
इसको मारने के बाद इन्होंने जो मतदान है, वोटिंग राइट है, वोटिंग की जो एज है वो कितनी कर दी, यहाँ पर 21 साल कर दी। मैंने आपको बताया था पहले यहाँ पर वोटिंग की एज जो है वो कितनी थी, 25 साल थी। जिसकी भी आयु अगर 25 साल से कम है वो यहाँ पर वोट नहीं दे सकता था। यहाँ पर जो पुरुषों की आयु है वो 25 से 21 कर दी गई, लेकिन यहाँ पर महिलाओं को अभी भी कोई वोटिंग राइट नहीं मिलता है। असेंबली को क्या कहा गया, असेंबली को कन्वेंशन का नाम दे दिया गया। जो पहले ये नेशनल असेंबली कहते थे, अब ये क्या कहेंगे, कन्वेंशन कहेंगे। तो इसको किसका नाम दे दिया इन्होंने, कन्वेंशन का नाम दे दिया। 21 सितंबर 1792 को क्या हो जाता है, यहाँ पर राजतंत्र का अंत हो जाता है और फ्रांस में गणतंत्र स्थापित हो जाता है। लुई 16 को क्या दे दी जाती है, मौत की सजा दे दी जाती है। 21 जनवरी 1793 में इसको फांसी दे दी गई। ठीक है, I hope यहाँ तक समझ में आया होगा। अभी भी यहाँ पर इनकी जो रिवॉल्यूशन है वो खत्म नहीं होगी, अभी फिर से रॉबर्सपियर बनेगा। ठीक है, इसके बाद जैसे नेपोलियन बोनापार्ट का यहाँ पर टाइम पीरियड आएगा तो उसके बारे में भी हम पढ़ते चलते हैं। तो यहाँ 1793 तक हम पढ़ चुके हैं। ठीक है, 1789 से स्टार्ट हुआ था और 1793 तक आते आते कितना कुछ यहाँ पर इनका चेंज आ गया। ठीक है, इसके बाद यहाँ पर अगर 1794 से 1950 के आसपास की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर जो इनका तथा जैकोबिन का जो सदस्य है वो कौन था, रॉबर्सपियरे था। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट था, इसके बारे में आपको याद भी रखना है। तो जैकोबिन का मेंबर कौन था, रॉबर्सपियरे था। ये क्या चाहता था, मतलब इसको इन्होंने क्या कहा कि आप क्या बन जाइए, हमारे शासक बन जाइए। तो रॉबर्सपियरे वैसे तो बहुत ज्यादा सिंपल सा इंसान था, जैसे एक टाइप से कह सकते हैं ये भी कहीं ना कहीं जो लेबर वर्ग है वहीं से उभर कर सामने आया था। तो ये इन सभी ने क्या कर दिया, अपना नेता किसे बना दिया, रॉबर्सपियरे को बना दिया। अब सत्ता कौन संभाल रहा है यहाँ पर, रॉबर्सपियरे संभाल रहा है। लेकिन रॉबर्सपियरे क्या करेगा, थोड़ा सख्त कानून बना देगा, ठीक है, नियंत्रण बनाएगा, दंड की नीति, सख्त नीति अपनाएगा। इसमें कुलीन और पादरी सभी को क्या करेगा, जेल में डाल देगा और धीरे धीरे क्या बनता जाएगा, तानाशाह बनता जाएगा। अब जैसे कोई भी इसके पार्टी का जो सदस्य था, अगर वो कोई भी इसके खिलाफ बोलेगा तो ये क्या करेगा, उसको गिलोटीन पर चढ़ा देगा। गिलोटीन ना एक टाइप की मशीन सी होती थी, ऐसे बीच में दो खंबे से थे और बीच में इस तरीके से उनका सिर काट दिया जाता था। तो गिलोटिन थी ये जिस पर सिर कलम किया जाता था। तो इस पर जो भी इसके खिलाफ बोलेगा ये क्या करेगा, उस पर उसे गिलोटिन पर चढ़ाकर उसका सिर कलम कर देगा। तो फिर से लोग इससे परेशान हो जाएंगे। तो अब यहाँ पर जितने भी मजदूर वर्ग के लोग थे, जितने भी व्यक्ति थे, वो सब क्या होने लगे, इससे परेशान होने लगे। रॉबर्सपियरे और जो मजदूर है उनकी एक सीमा तय कर देगा कि आपको इतनी ही राशि मिलेगी। सभी नागरिकों को साबुत साबुत गेहूं की रोटी खाने पर क्या करेगा, मजबूर कर देगा और कहेगा कि ये क्या है, बराबरी का प्रतीक है कि सभी क्या करेंगे, इक्वल रोटी खाएंगे। जिसे इन्होंने क्या नाम दिया, समता रोटी नाम दिया है। तो इसने कौन सी रोटी अनिवार्य कर दी है यहाँ पर, समता रोटी को अनिवार्य कर दिया है। यहाँ पर सबसे पहले जैसे ये महाशय थे उसे क्या कहा जाता था, मॉन्स्यूर कहा जाता था, और जो मैडम होती थी उसे मदाम कहा जाता था। तो ये इनके नाम भी बदल देगा, महिलाओं को क्या कहेंगे सितोइन, और पुरुषों को क्या कहा जाए सितोइन। तो ये यहाँ पर भी थोड़ा चेंज देखने को मिलता है। ये मैंने बस इसलिए मेंशन किया था ताकि ये कुछ फैक्चुअल्स आया, क्या पता आपसे एग्जाम में पूछ ले, अजीब से नाम है, तो मैंने इसको यहाँ पर ऐड कर दिया है। इसके बाद ये हमारा लास्ट रह गया है, रोबर पियरे से परेशान होकर 1794 में उसे क्या कर दिया गया, गिलोटिन पर चढ़ा दिया गया। तो ये क्या हो जाता है आपका, इंपॉर्टेंट हो जाता है। अब यहाँ पर अगर ये तानाशाह बनेगा, अपनी ही बातें चलाएगा, ठीक है, जो भी इसके खिलाफ बोलेगा उन्हें ये क्या करेगा, दंड देगा, कठोर रूल्स अपनाएगा, मजदूरों की सीमा को फिक्स कर देगा, तो लोग इससे भी परेशान होंगे, और लोग परेशान होंगे तो इसको पकड़कर क्या करेंगे, गिलोटिन पर चढ़ा देंगे, और इसकी भी यहाँ पर कहानी खत्म हो जाएगी। इसके बाद फिर डायरेक्टरी का शासन आएगा फ्रांस में। जैसे यहाँ पर मध्य वर्ग, ये जो मध्य वर्ग है, अब ये पढ़े लिखे लोगों के पास में सत्ता आ जाएगी, विधान परिषद का गठन करेंगे, इसके साथ साथ 5 सदस्यों वाली एक कार्यपालिका बनेगी जिसे डायरेक्टरी कहा जाएगा। डायरेक्टरी में विधान परिषदों में आपस में बहस होने लगेगी, तो इसका फायदा कौन उठाएगा, नेपोलियन बोनापार्ट उठाएगा और इनके मार्ग में एक रास्ता बना लेगा। और इसके बाद 1804 में नेपोलियन बोनापार्ट जो है फ्रांस का क्या बन जाएगा, सम्राट बन जाएगा, ठीक है। तो यहाँ तक ये जो आपकी फ्रेंच रिवॉल्यूशन थी, अब इसके बाद इनका जो ये जो फ्रांस शासन है वो सही चलने लगेगा और धीरे धीरे अब शासक बदलते जाएंगे, वाटरलू की लड़ाइयाँ होंगी, आपको पता है इस टाइम पीरियड तक आते आते ये सब भारत में भी कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ कर रहे थे, या अपने देश में तो ये मरकट रहे थे और साथ में हमारे देश में भी ये लूटमारी कर रहे थे। तो इसके बाद ये 1804 में नेपोलियन क्या बन जाता है, नेपोलियन बोनापार्ट फ्रांस का सम्राट बन जाता है। आपको इसका ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसका नारा पता होना चाहिए। इन्होंने कौन सा नारा दिया था, स्वतंत्रता का, समानता का और बंधुता का नारा। तो आपसे पूछा जा सकता है 1789, ठीक है, फ्रांस की क्रांति का नारा क्या है, स्वतंत्रता है, समानता है और बंधुता है। तो ये हमने भी इसका यूज किया, हमारे प्रियम्बल में भी आपको देखने को मिलेगा, तो ये हमने भी कहीं ना कहीं इसका प्रयोग किया है। तो ये आपकी हो जाती है आज की क्लास की फ्रेंच रिवॉल्यूशन खत्म। इससे पहले एक क्लास और भी करा रखी है, ये आपकी सेकंड क्लास थी, तो आप इन क्लासेस को जरूर से जरूर देखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट रहेंगी आपकी। फ्रेंच रिवॉल्यूशन कंप्लीट हो चुकी है, कल की क्लास में मैं आपको जो रशियन रिवॉल्यूशन है वो पढ़ा दूंगी, तो आपकी इस तरीके से पूरी जो हिस्ट्री है वो तो खत्म हो जाएगी। एंड then हम स्टार्ट करेंगे ज्योग्राफी, फिजिकल जो फीचर्स हैं वो पढ़ेंगे इंडिया के, ठीक है। तो मिलेंगे अब हम कल की क्लास में हमारे नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक आप हमारे चैनल के साथ बने रहें। अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लें, और वीडियो को शेयर नहीं किया है तो इसे शेयर भी जरूर कर दें। तब तक के लिए thank you, धन्यवाद।